हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे चैनल हैज़ Riya fashion में। तो आज मैंने एक हेयर बो बनाई है, तो इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आ, सबसे पहले किस तरीके का फैब्रिक ले लेना है। इसकी जो आ, लंबाई है वो पाँच इंच छः इंच लेनी है और इसकी जो चौड़ाई है वो पाँच इंच लेनी है। अच्छा, आप चाहें तो दोनों को बराबर बराबर ले सकते हैं।
अब मैं इसमें एक पेन से निशान लगा देती हूँ जिससे कि आपको समझ में आ जाए कहाँ पे सिलाई करनी है। तो हमें इस जगह पे इस तरीके से सिलाई लगानी है। बीच में थोड़ा सा पार्ट खुला छोड़ देना है जिससे कि हमें इसको पलटने में आसानी हो। सेम इसी तरीके से हम इसका जो नीचे वाला पार्ट है इसको भी रेडी करेंगे। तो इसकी जो हाँ, लंबाई ली है वो मैंने बारह इंच ले ली है और चौड़ाई पाँच इंच ले ली है। ठीक है, आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, इसका कोई इशू नहीं है। आप इसको छोटा या बड़ा जैसा बनाना चाहें उसी हिसाब से इसका फैब्रिक ले ले लीजिएगा। और इसके बाद इसमें मैं फिर से पेन से एक निशान लगा दे रही हूँ और इसमें भी थोड़ा सा पार्ट खुला छोड़ दे दिया है जिससे पलटने में आसानी हो। और अब मैं इसमें छोटे वाले पार्ट में स्टिचिंग लगाना स्टार्ट करूँगी इस तरीके से। ये देखिए, इस तरीके से मुझे सिलाई लगानी है पूरे में। बीच में मैंने जैसा बोला था खुला छोड़ना है थोड़ा सा, जिससे कि इस फैब्रिक को पलटने में आसानी हो। तो इसको इस तरीके से हमें सिल लेना है। ये देखिए, और अब हम इसको यहाँ से पलट लेंगे, इस जगह से इसको पलट लेंगे पूरा। इसके कॉर्नर्स को अच्छे से निकाल के इसको पलटना है। तो आप चाहो तो कैंची की हेल्प से इसके कॉर्नर्स को निकाल सकते हैं। ठीक है, इस तरीके से हमें निकाल लेना है। और इसके बाद इसके ऊपर मुझे स्टिचिंग कर देनी है। ठीक है, अब मैं इसके चारों तरफ स्टिचिंग लगा दूंगी जिससे मेरा जो ये खुला वाला पार्ट है ये भी कवर हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से, तो इस तरीके से हमें सिलना है। इस तरीके से मैंने सिल लिया है अपना ये। और अब इसके बाद मैं इसका नीचे वाला जो पार्ट है उसको भी रेडी कर लूँगी। तो उसके लिए इस तरीके से डबल फोल्ड पहले से ही मेरा फैब्रिक है इस तरीके से। और अब मुझे ये जो मैंने निशान लगाया था सेम निशान के ऊपर ही मुझे स्टिचिंग लगा देनी है इस तरीके से।
और इसका भी बीच में थोड़ा सा पार्ट खुला छोड़ना है, जिससे कि हम यहाँ से अपना आ, पलट सकें, ठीक है। तो इस तरीके से हमें इसमें भी सिलाई लगानी है। और ध्यान रहे आप अपने हिसाब से कपड़े की लंबाई और चौड़ाई बड़ी या छोटी कर सकते हैं, जितनी भी आप बड़ी या छोटी रखना चाहें, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने इसके जो कॉर्नर्स थे उसको कट कर दिया है और अब मैं इसको भी इस तरीके से पलट लूँगी। ये देखिए, इस तरीके से पलट के इसके भी कॉर्नर्स को कैंची की हेल्प से निकाल लेंगे अच्छे से। ये देखिए मैंने निकाल लिया और इसके अब किनारे किनारे इसमें भी सिलाई लगा देंगे। I hope आप लोगों का मेरा आज का ये वीडियो पसंद आ रहा होगा। पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। तो इस तरीके से मैंने पूरे में एक सिलाई लगा ली है। तो इस तरीके से मेरे दोनों पार्ट जो थे वो रेडी हो गए हैं। और ये देखिए इस तरीके से इनकी लंबाई और चौड़ाई मैं दिखा दे रही हूँ बनने के बाद भी, ठीक है। इस तरीके से इनकी लंबाई और चौड़ाई है। आप फिर से मैं बता रही हूँ, आप इसको बड़ा या छोटा अपने हिसाब से ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है जितनी मैंने लंबाई और चौड़ाई ली है आप उतनी ही लें, ठीक है। आप अपने हिसाब से इसको ले सकते हैं। तो मुझे इस तरीके से इसको पकड़ना है, इसमें छोटी छोटी सी प्लेट्स डालनी है और इसको Suidhaga की हेल्प से यहाँ पे टक कर देना है। तो इसमें हम टाँका मार देंगे, टाँका लगा देंगे इस तरीके से और इसमें मैं इस तरीके से इसको अटैच कर लूँगी। सेम इसी तरीके से हमें नीचे वाले पार्ट में करना है। तो नीचे वाले पार्ट का जो सेंटर वाला पार्ट होगा वहाँ पे एक निशान लगा देंगे और इसी जगह पे हमें छोटी छोटी सी प्लेट्स ले लेनी है और इस वाले फैब्रिक में भी हमें एक टाँका लगा देना है और इन दोनों को आपस में अटैच कर देना है इस तरीके से, ठीक है। इसको भी आपस में इस तरीके से अटैच करेंगे। दोनों ही पार्ट्स में मैंने छोटी छोटी सी प्लीट्स ली हैं और इस तरीके से अटैच कर दिया है। अब इसको हम पक्का कर देंगे यहाँ से, यहाँ पे इस तरीके से हम इसे पक्का कर देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से इसका कुछ लुक इस तरीके से आया है। और अब मैं इसके ऊपर एक पट्टी लगाए लगाऊंगी। तो पट्टी रेडी कर लेंगे अब हम। तो उसके लिए थोड़ा सा फैब्रिक लेना है और उसको अपने हिसाब से कट कर लेना है, जितना भी आप बड़ा छोटा चाहें कट कर लें। और इसको इस तरीके से डबल बार फोल्ड करके और इसमें स्टिचिंग कर देंगे हम, ठीक है। तो ये इस तरीके से यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से फैब्रिक को रखेंगे और इसमें हम पूरे में सिलाई लगा देंगे, ठीक है।
देखिए मैंने सिलाई लगा दी है इस तरीके से। और अब मैं इसको आपस में अटैच करूँगी, ठीक है। तो उसके लिए जहाँ मैंने इसको टाका लगाया था उसी जगह पे इस तरीके से तरीके से रख के जो मेरी उल्टी साइड है वहाँ पे इसको ले जाके यहाँ पे मशीन से इसको सिल देंगे। आप चाहें तो मशीन का यूज करें और अगर चाहें तो आप इसमें Suidhaga का भी यूज कर सकते हैं। तो मैंने इसको इस जगह पे मशीन से टक कर दिया है, ठीक है। तो इस तरीके से हमने इसको अटैच कर लिया है। तो ये मेरा फाइनल लुक है। अगर आप लोगों को पसंद आया तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाय।